Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Ramco industries की ओर से जून क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। अनऑडिटेड, स्टैंडअलोन और कंसोलिडेटेड दोनों फाइनेंशियल रिजल्ट आउट हो चुका है फर्स्ट क्वार्टर का, जो कि आज के इस वीडियो में कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। लैक्स में नंबर से पहले कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स को कवर करेंगे। इनकम है इस बार का 546 करोड़ का, मार्च 24 में 368.8 करोड़ का और जून 23 में 491.3 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। एक्सपेंस 499 करोड़ का, मार्च 24 में 340.8 करोड़ का, जून 23 में 448.6 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year के एक्सपेंसेस भी इंक्रीज किया, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट 46.9 करोड़ का, मार्च 24 में 27.9 करोड़ का, जून 23 में 42.7 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 39.4 करोड़ का, मार्च 24 में 43.8 करोड़ का और जून 23 में 39.5 करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में भी डाउन है। यहाँ पे गाइस कंपनी का जो प्रॉफिट आया है इस बार देखा जाए तो प्रॉफिट में डाउन हुआ क्योंकि कंपनी के एसोसिएट्स में प्रॉफिट हुआ है गाइस इस बार का शेयर्स का, और इसी कारण से गाइस कंपनी का 3 करोड़ का प्रॉफिट ओनली और मार्च 24 24 करोड़ का, जून 23 में 6.8 करोड़ का प्रॉफिट है, जिसके कारण गाइस कंपनी का प्रॉफिट जो है quarter on quarter year on year दोनों में डाउन देखने को मिला है। EPS 4.72 rupees का quarter on quarter year on year दोनों में डाउन होता हुआ देखने को मिल रहा है। Segment wise building products, textiles, windmills, unallocated, इन सभी को ऐड करके रेवेन्यू हुआ है। रेवेन्यू में नो डाउट इंक्रीज है, बट कंपनी के एसोसिएट्स में प्रॉफिट कम होने के कारण इस प्रॉफिट में डाउन देखने को मिला है। अगर हम बात करेंगे इस कंपनी के स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट का, तो इस बार का इनकम है अराउंड four hundred ninety three point seven crore का, मार्च 24 में 312.9 करोड़ का और जून 23 में 454.6 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। एक्सपेंस 458.7 करोड़ का, मार्च 24 में 304.4 करोड़ का और जून 23 में 421.8 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year के एक्सपेंसेस भी इंक्रीज किया है इनकम के अकॉर्डिंग, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट 35 करोड़ का, मार्च 24 में 8.5 करोड़ का और जून 23 में 832.7 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 27.5 करोड़ का, मार्च 24 में 4.7 करोड़ का और जून 23 में 26.3 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। EPS 3.18 rupees का quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। तो गाइस कंसोलिडेटेड में कंपनी का प्रॉफिट डाउन होने का रीजन था एसोसिएट्स में प्रॉफिट का कम होना, लेकिन स्टैंडअलोन में एसोसिएट्स में प्रॉफिट यहाँ पे ऐड नहीं किया गया क्योंकि गाइस इसमें सब्सिडी ऐड नहीं होता है, इसलिए कंपनी को प्रॉफिट में इंप्रूव किया। तो गाइस ओवरऑल कंपनी यहाँ पे ठीक ठाक रिजल्ट पेश किया है। अब देखना ये है कि मंडे को कैसा परफॉर्म करता है। देखिए इसके शेयर की बात करें 241.97 रुपीज़ पे क्लोज किया था, 1.59% का लॉसेस था और 5 डे में 5.2% का लॉस है और 1 मंथ में 9% का लॉस है और 6 मंथ्स में 5.7% का लॉस है। कंपनी ऑलरेडी बहुत ज़्यादा डाउन में गई, तो अगर आप इसमें एंट्री करना चाहते हैं तो गाइस एंट्री कर सकते हैं। अगर कंपनी 240 के आसपास ओपन होती है गाइस तो आप इसमें एंट्री कर सकते हैं, एवरेज कर सकते हैं। तो हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.